हेलो स्टूडेंट, मैं मोहित तोमर आपका PCM सब्जेक्ट learning channel में स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा Topic है वह है सोडियम हाइड्रोक्साइड। क्या है? सोडियम हाइड्रोक्साइड। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सोडियम हाइड्रोक्साइड की निर्माण की विधि बताऊंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप रोज़ाना क्लास टेंथ की साइंस की इसी प्रकार की वीडियो पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तथा उसके आगे की बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों, सोडियम हाइड्रोक्साइड के निर्माण की विधि बताने से पहले आपको सोडियम हाइड्रोक्साइड का सूत्र पता होना चाहिए। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड का जो सूत्र होता है वो होता है NaOH। क्या होता है? NaOH। तो आपको सोडियम हाइड्रोक्साइड का सूत्र पता होना चाहिए। अब आती है सोडियम हाइड्रोक्साइड के निर्माण की विधि। दोस्तों, अब हमारा जो Topic है निर्माण विधि। अब मैं आपको सोडियम हाइड्रोक्साइड की निर्माण विधि बताऊंगा। तो दोस्तों, सोडियम हाइड्रोक्साइड की निर्माण विधि बताने से पहले मैं आपको सोडियम हाइड्रोक्साइड का व्यापारिक नाम बता देता हूँ। तो दोस्तों, सोडियम हाइड्रोक्साइड का जो व्यापारिक नाम है वह है कास्टिक सोडा। क्या है? कास्टिक सोडा। आपको ये भी याद रखना होगा कि सोडियम हाइड्रोक्साइड को हम कास्टिक सोडा भी कहते हैं। तो दोस्तों, ये बात आपको बतानी आवश्यक थी। अब आते हैं निर्माण विधि पर। तो दोस्तों, हमें सोडियम हाइड्रोक्साइड की निर्माण विधि में क्या करना है? तो इसके निर्माण के लिए सोडियम क्लोराइड अर्थात नमक के जलीय विलयन में विद्युत प्रवाहित करके सोडियम हाइड्रोक्साइड का निर्माण होता है। इस प्रक्रिया को क्लोरोक्षार प्रक्रिया कहते हैं। तो दोस्तों, हम सोडियम हाइड्रोक्साइड की निर्माण विधि में क्या करते हैं कि हम सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित करके सोडियम हाइड्रोक्साइड का निर्माण करते हैं। तो हम क्या करेंगे, पहले सोडियम क्लोराइड का सूत्र लिख लेंगे। तो सोडियम क्लोराइड का सूत्र होता है NaCl। क्या होता है? NaCl। तो मैं NaCl लिख लेता हूँ और नीचे मैं इसका नाम लिख देता हूँ सोडियम क्लोराइड। दोस्तों, फिर हमें क्या करना है, हमें जलीय विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित करनी है। दोस्तों, हमारे पास सोडियम क्लोराइड है परंतु जलीय नहीं है। तो हमें क्या करना, सोडियम क्लोराइड को जलीय बनाना। तो जलीय बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, सोडियम क्लोराइड में जल की क्रिया करनी होगी। तो हम क्या करेंगे, H2O की NaCl में क्रिया कर देंगे। दोस्तों, आपको क्या करना है, जल के सूत्र को बॉन्डों में तोड़ लेना, जिससे हमें अपक्रिया करने में आसानी हो।
जब जल के सूत्र को बॉन्डों में तोड़ें तो आप तो ऐसे तोड़ें एच बॉन्ड ओ एच में। कैसे तोड़ें? एच बॉन्ड ओ एच में। ऐसा तोड़ने से आपको अभिक्रिया करने में आसानी होगी। और तीर का निशान लगा देना और इसके तीर के निशान पे यहाँ लिखना होगा विद्युत प्रवाहित। हमने क्या करा है, जलीय सोडियम क्लोराइड में विद्युत धारा प्रवाहित करी है। तो अब आपको NaCl और प्लस H bond OH की क्रिया कैसे करनी है, आपको ये बात याद रखनी है कि सदैव क्रिया प्लस और माइनस में होती है। किस में होती है? प्लस और माइनस में होती है। कभी भी क्रिया प्लस प्लस में नहीं होती और माइनस माइनस में नहीं होती, सदैव क्रिया प्लस और माइनस में होती है। तो आपको क्या करना है, NaCl में देखना कि कौन सा पॉजिटिव है कौन सा नेगेटिव है, और H bond OH में आपको देखना कि कौन सा पॉजिटिव है कौन सा नेगेटिव है। तो दोस्तों हमारा जो H है ये हमारा पॉजिटिव है, क्या है? पॉजिटिव है। और OH जो है हमारे ये नेगेटिव है, क्या है? नेगेटिव है। और हमारा Na जो है ये हमारा पॉजिटिव है, क्या है? पॉजिटिव है। और Cl हमारा क्या है? नेगेटिव है, क्या है? नेगेटिव है। तो मैंने आपको बताया है कि सदैव क्रिया पॉजिटिव और नेगेटिव में होती है। तो आपको क्या करना है, NaCl में से Na positive निकाल लेना। क्या निकाल लेना? Na positive निकाल लेना। और H bond OH में से देखो पॉजिटिव तो इधर से ले लिया, अब इधर से हमें क्या लेना? नेगेटिव लेना। तो हम क्या करेंगे, OH नेगेटिव ले लेंगे और Na positive और OH नेगेटिव की क्रिया कर देंगे। जब हम Na positive और OH नेगेटिव की क्रिया करेंगे तो ये हमारा बन जाएगा NaOH। क्या बन जाएगा? NaOH plus. अब हमारे पास क्या बचा? अब हमारे पास बचा है एक H positive और एक Cl negative. तो दोस्तों हमारे पास जो बचा हम उसे लिख लेंगे। हमारे पास बचा एक Cl और एक H, हमने H लिख लिया। तो दोस्तों जो हमारे पास बचा तो हमने लिख लिया। आपको ये बात भी याद रखनी आवश्यक है, कभी भी हम एक हाइड्रोजन और एक Cl नहीं रख सकते, कम से कम हमारे पास दो हाइड्रोजन और दो Cl होने चाहिए। तो हम क्या करेंगे, दो हाइड्रोजन और दो Cl करने के लिए NaCl में दो की गुणा कर देंगे। जब हम NaCl में दो की गुणा कर देंगे तो हमारे यहाँ Cl कितने हो जाएंगे, दो हो जाएंगे, और यहाँ हमारे पास Cl एक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ में नीचे टू लगा देंगे। अब ये हमारे दो Cl हो गए। अब हमें हाइड्रोजन भी दो करने हैं, तो हम क्या करेंगे, H bond OH में भी दो की गुणा कर देंगे। तो अब ये हमारे हाइड्रोजन भी दो हो जाएंगे इधर, तो हमें इधर भी हाइड्रोजन दो करने हैं, तो हम क्या करेंगे, इसके नीचे भी टू लगा देंगे। दोस्तों देखिए हमारे यहाँ भी दो H हो गए और यहाँ भी दो H हो गए, यहाँ भी दो Cl हो गए, यहाँ भी दो Cl हो गए। दोस्तों हमने इसमें दो की गुणा करने से हमारे Cl तो दो हो गए, पर हमारे Na भी दो हो गए, और हमने इसमें H bond OH में दो की गुणा करने से हमारे दो H तो हो गए, परंतु हमारे OH भी दो हो गए। तो हम क्या करेंगे, इधर NaOH में भी दो की गुणा कर देंगे।
अब ये हमारी अभिक्रिया दोनों तरफ से संतुलित है। हमारे पास Na दो हैं, यहाँ भी Na दो हैं, हमारे पास यहाँ Cl दो हैं, यहाँ भी हमारे पास Cl दो हैं, हमारे पास यहाँ H दो हैं, यहाँ भी हमारे पास H दो हैं, यहाँ हमारे पास OH दो हैं, यहाँ भी हमारे पास OH दो हैं। तो आप NaOH का रासायनिक नाम क्या लिखेंगे? सोडियम हाइड्रोक्साइड। क्या लिखेंगे? सोडियम हाइड्रोक्साइड। तो दोस्तों ये है सोडियम हाइड्रोक्साइड की निर्माण विधि। यदि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करें तथा तो कोई परेशानी हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें।